प्यारे छात्रों, आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे अपनी संख्याओं की जानकारी। एक्सरसाइज 1.1 से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फर्स्ट पार्ट है, एक लाख बराबर दस हज़ार, अर्थात एक लाख में कितने दस हज़ार होते हैं? तो एक लाख में शून्यों की संख्या जो होती है होती है पाँच, one two three four five. दस हज़ार, देखिए दस हज़ार को कैसे लिखेंगे, दस के आगे तीन शून्य, अर्थात दस हज़ार में चार शून्य, तीन शून्य से तीन शून्य कैंसिल, एक शून्य से ऊपर वाला शून्य कैंसिल, तो हमारे पास क्या बचेगा, दस। तो एक लाख में दस दस हज़ार होते हैं। देखिए एक मिलियन में, मिलियन में शून्यों की संख्या छः, one two three four five six, कितने सौ हज़ार, सौ और हज़ार, तीन शून्य से तीन शून्य कैंसिल, दो से दो कैंसिल, तो हमारे पास बचेगा दस। तो एक मिलियन में कितने सौ हज़ार, हम लिखेंगे दस सौ हज़ार। एक करोड़, एक करोड़ में शून्यों की संख्या सात, one two three four five six और सेवन। कितने दस लाख, तो देखिए लाख में होते हैं पाँच शून्य और दस लाख में हो जाएंगे छः शून्य, one two three four five six. देखिए छः शून्यों से ऊपर के छः शून्य कैंसिल हो जाएंगे, तो हमारे पास बचेगा दस दस लाख, अर्थात एक करोड़ पे दस दस लाख होते हैं। फिर से एक करोड़, एक करोड़ पे फिर से सात शून्य, one two three four five six और सेवन, डिवाइड बाय एक मिलियन, तो एक मिलियन में शून्यों की संख्या होती है छः, एक one two three four five six, six शून्य से सिक्स कैंसिल, तो हमारे पास में बचेगा दस। एक करोड़ में दस मिलियन। अब एक मिलियन शून्यों की संख्या फिर से छः, one two three four five six, lakh में शून्यों की संख्या पाँच, one two three four five, one two three four five. तो ये शून्यों की संख्या ऊपर से कट जाएगी ऊपर नीचे, तो हमारे पास में बचेगा दस लाख, एक मिलियन में दस लाख।
अल्प विरामों का प्रयोग करते हुए संख्यांकों को लिखिए। क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट पार्ट है तिहत्तर लाख पचहत्तर हज़ार तीन सौ सात। देखिए यहाँ पर एक चार्ट है जिसको हम प्लेस वैल्यू चार्ट भी कहते हैं। इस प्लेस वैल्यू चार्ट में हम पहले इसको लिख लेते हैं और तब उसके बाद अल्प विरामों का प्रयोग करके इसको लिखेंगे। तो फर्स्ट पार्ट है तिहत्तर लाख। देखिए लाख, सत्तर लाख और तीन लाख, तिहत्तर लाख पचहत्तर हज़ार, हज़ार और दस हज़ार, तीन सौ सात, थ्री जीरो सेवन। तो इसको जो है यहाँ पर लिखेंगे तिहत्तर लाख पिचहत्तर हज़ार तीन सौ सात। पहला अल्प विराम तीन नंबर के बाद, फिर से दो नंबर के बाद। भारतीय संख्यांकन पद्धति में पहला अल्प विराम तीन अंकों के बाद और दूसरा दो अंकों के बाद आता रहेगा। नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस। तो देखिए नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस को कैसे लिखेंगे? देखिए नौ करोड़ है, लाख के नीचे पाँच लिख लेंगे, इकतालीस तो फोर्टी वन यहाँ पे लिख लेंगे और बाकी जो स्थान बचे हुए हैं इनमें क्या लिख लेंगे, जीरो लिख लेंगे। तो नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस जो है हमारी संख्या इस प्रकार से लिखी जाएगी। इस प्रकार से लिख लेंगे इसको अल्प विरामों का प्रयोग करके। पहला अल्प विराम, फिर दूसरा अल्प विराम और फिर तीसरा अल्प विराम। इस प्रकार से इसको हम लिखेंगे। सी पार्ट देखिए, सात करोड़ बावन लाख। सात करोड़ बावन लाख को किस प्रकार से लिखेंगे? देखिए करोड़ के नीचे सात, बावन लाख, पचास लाख, दो लाख, बावन लाख, इक्कीस, इक्कीस हजार, हजार और दस हजार, इक्कीस हजार तीन सौ दो। इस प्रकार से लिखेंगे।
सात करोड़ बावन लाख इक्कीस हज़ार तीन सौ दो। पहला अल्प विराम, फिर दूसरा और फिर तीसरा। इस प्रकार से इस पर अल्प विरामों का प्रयोग करेंगे। तेईस लाख तीस हज़ार दस है डी वाला पार्ट। तो पहले प्लेस वैल्यू चार्ट में लिख लेते हैं इसको, लिखने में और आसानी रहेगी हमें। तेईस लाख तीस हज़ार दस। देखिए, तेईस लाख तीस हज़ार और यहाँ पे लिख लेंगे दस लास्ट में। तेईस लाख तीस हज़ार दस। देखिए, पहला अल्प विराम, फिर दूसरा दूसरा अल्प विराम और फिर से अगला अल्प विराम जो होगा वो आएगा। ई पार्ट है इसका अट्ठावन मिलियन चार सौ तेईस हज़ार दो सौ दो। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति में इसको किस प्रकार से लिखेंगे। अट्ठावन मिलियन चार सौ तेईस हज़ार दो सौ दो। तो अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति में प्रत्येक तीन अंक के बाद हम अल्प विराम का प्रयोग करते हैं। तो पहला अल्प विराम, फिर दूसरा अल्प विराम यहाँ पे, इस प्रकार से हम अल्प विरामों का प्रयोग करेंगे अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति में। भारतीय संख्यांकन पद्धति में पहले तीन स्थान फिर दो स्थान के बाद, अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति में तीन स्थानों के बाद, प्रत्येक तीन स्थान के बाद हम अल्प विरामों का प्रयोग करेंगे। Thank.